नमस्कार, पिछले वीडियो को काफी आप लोग दोरा साहा गया था और लाइक भी किया गया था आज आप ही लोग प्यागरा पर हम जो नौजवानों का विद्यातियों का जो केश ज़रता है उस पर हम वीडियो बिदाने के लिए परीर्थ हुए हैं आज आपको हम किस ज़र्णेया रुकने के लिए हुमिपैथिक में कौन कौन सा दवा हो सकता है और किस किस दवा के सेवन से आपका विमारी खत्म होगा और खाना में क्या-क्या हम लेंगे ताकि मेरा केस ज़र्णेय नहीं और घना सा बरा सा दीखे ताकि हम लोग स्मार्ट दिख सकें किस ज़र्णा आम बातों हो गही है और लड़के का लड़कियों का किशी की उमर के भिव्यक्तिक हो सकता है किस ज़र्णा की समस्या हमें टीवी चैनल पर अनक तरव का भी दिखाये जाता है आप तरह तरह के दवाड़ ले रहे हैं तरह तरह के कस्मेटिक यमज कर है कोई अंडा लगाता है कोई देही लगाता है ना जाने क्या क्या लगाता है उसके बाद भी केश जड़ना आपका ठीक नहीं हो रहा है तमाम तरह के चिकिस्टा लेने के बाद आपका केश जड़ना नहीं भूक रहा है और किसी भी तरह के आपके प्रियोग किये गए दमाओं का अ ताकि आपके हर वीडियो का हैदा मिल सकें आपको हमें यह बता कर आपारक ठीक हो रही हैं कि हमें आप मौका दे रहे हैं वीडियो बनाने के लिए के ज़ड़ने पर feeling of fear जिसे कहा जाता है feeling of fear में अनेक व्यक्ति इसके सिकार होते हैं आपको यह जान को अच्छी लगेगी आज आज के वीडियो आपके इस समस्या का समाधान करने में पूंतफ कारगर होगा हमें यासरा है कि आपको यह वीडियो देखकर आपके समस्या का समाधान जिरूए है हम Quick में प्रशाया के प्रशाय में पढ़ने की जरूत नहीं है आप नहीं है आप श्केश लगतार देखंगे रहें और सब्सक्राइब करते हरें और में चैनल का पैदा आपहई जयादा से जयादा उठाए हमको इसमें खुसी होगी आपका सिह बना रहे आपका केस नहीं जहरे, आपका केस लंबा दीखे, आप समाज के सामने आप इसमार्ट दीखे, हमारे चैनल को इसमें बहुत ज़्यादा खुशी होगी आपको जानकर अश्चर होगा कि हमारे चैनल को बनाने में अगर आपके केस में हंगस लगा हुआ है तो आप इसके लिए दवा कासिवन जरूर करें, किसी भी से सक्षी गिसा के जरूर राय ले, हम उसमें सला आपको बहुत जरूर देंगे आपको कुछ भी नहीं करना है, बस हुमिपैथिक्षी गिसा की केवल राय मातु देना है यदि मेरा उसमें भी राय सला आपको अच्छा लगता है, हमको आपको बताने में बहुत तरह के खुसी होती है और अनेक तरह के वीडियो बनाने में मुझे फुसी आ रही है, आप मैं वीडियो के लगतार देखते हैं, इसलिए तो आप दवा को नोट करना सुरू करें और एसिड फोस हुमीपेधी दवा मदर टींचर आपको भी इसका पांच बून एक कप पानी में दिन में तीन बर लेना है इसका सेवन करें और तिसरी दवा है अमलो की जो हमारे भारत बर्स में आउना के सेवन इससे ही बना होता है और उसको सेवन भी करते हैं, आप उसका सेवन भी करें दवा भी खाया अमलोकी दवा से हमको लगता है कि आपको केजहाना रूख जाएगा, आप उसके बारे में किसी जुक्ति विसाथ सट से आप राए ले सकती है आपको राए लेने के लिए खाला और एक दबार है, जिवकि आपको लगाना है आपके सब्से हर स अपना से घर में त्यार करें सुध नागय का तेर करें दवा का प्रयोग करें हम पांच आप कलम लेकर कलम कोपी लेकर आप नोट करने के त्यार हो जाए और हम उसको त्वन्थ हम आपको पांच दवाओ को नाम बताते हैं जिससे कि एक हानी रहिक बिना किसी साइड हम त्यार है और हम आपके फर्मूले को पताएंगे आप हुमेपैथी के मदर टिंजर क्यू सक्ति में अर्निकामोंट आप एक नमर में लिखे अर्निकामोंट क्यू दस सेमेल टेने मेल आप लें उसको दूसरी दवा एशिट फोस एशिट फोस भी दस सेमेल क्यू मतरा यह आप लें तिस्री दवा है चाइना चाइना क्यू इसको भी दस सेमेल लें चोथी दवा स्यून अतोस है आप इसको दस सेमेल लें पांचवी दवा भी एक जबेरेंडी आप जबेरेंडी दवा को लें आपको जबेरेंडी दवा पांचवी दवा होगी पांचवी दवाओं को एक साथ मिक्स करें यह आपका हो गया 50 मेल दवागों डंगला है देशने मेल नारियर के तेल में देशने में और उसको पुरा तदसर सेख करें खुब अच्छा से करने माला तुरंत आपका नारियर के तेल में इसको मिलाए और आपका त्यार हो गया यह आप उसको नहाने के बाद सेंपू लगाने के बाद सम्पू के बारे में भी आप किसी मुद्प्रति के इस्टोर में जाएंगे किसी डॉक्टर से सलाह लेंगे और निकाम होंट और उसके बाद पूरे तवली से शुखा लें शुखने के बाद उसे स्कोसिस करें कि सुबह साम तिल को धीरे धीरे हलका हलका मालिस करें आथवागे समय नहीं मिलता है आपको एक बार दिन में सुबह के सुबह रोज का रोज लगाए किसी आपका बाल घना लंबा और कला कि दम दिखेगा आपके केश जणने से आपको काफी मुक्ति मिलेगी और सेलेनियम आपको किछले बारे बताये थे सेलेनियम दो सो की मात्रा में 4 दिन में तीन वार लीजिये और एसीट फोस पास बूं दिन में तीन वार और हम लोकी 10 बुन एक पानी में दिवन तीन बार शब को पानी में ही दवा को लेना है आप किसी विए च्चिके सब से राय ले सकते हैं भिज़ लग रहा है कि आपके केश भरने का समधान हो गया होगा आप विद्यार्थी सभी लोग जिन विद्यार्थी सहीत जिन लोगों भी केश हड़ने का समस्या है, इनके समस्या का समाधान हो गया होगा, अब हम चैनल अपना बंद कर रहे हैं, और चैनल को फिर आपको सब्सक्राइब करने के लिए, चैनल को आगे बढ़ाने के लिए, चैनल में किसी भी तरह के कोई खामी अगई यो खोटी यो गई है, उसके लिए मैं यो कोमेंट बस में परतिकिया दे, अगर मेरा आपको सुझाव और सलाह अच्छा लगता है, तो एक लाइक, अगर यही सलाह मेरा नहीं अच्छा लगता है, तो डिसलाइक, इसमें आपको किसी भी तरह के हिचकी चाने के जिरुत नहीं है, अगर मे मेरे दोरा जरंकाई जो दी गई अच्छी अगर नहीं लगती है, तो एक बार हमें जरूर आप सुझित करें, हमें कोशिस रहेगा कि अगरे बार विसस्वग्यों से काफी तयारी के साथ, काफी आपको अध्यन के बाद ही आपको सलाह दिया जाए, आपके YouTube चैनल के माध्य से मेरा YouTube चैनल के माध्यम से आपको जयकाई दे रहे हैं, और आप ले रहे हैं, हम कुखुसी है कि आप मेरे सुझाव को ले रहे हैं, और भीव अच्छा आ रहा है, आप इसी के साथ बहुत विश्वास के साथ करते हैं, कि आप जभी मीलेंगे, तो मेरे चैनल की पर सा जरूर करेंगे, और इक लाइक का बटम जरूर दे गाएंगे, इसी के साथ आप से मेहम विदा लेता हूं, जय हीं, जय भारत!